बच्चों से लेके बड़ों तक सबकी इच्छा होती है और वो अपनी अपनी इच्छा अपने अपने ज़रूरत अनुसार पूरी करते हैं, क्योंकि हर कोई अपने जीवन में कोई ना कोई इच्छा रखता है ताकि वो खुश रह सके, अपने जीवन को अच्छे तरीके से जी सके और हर सुख सुविधा वो पा सके। वो मेहनत करता है कि वो अपने जीवन में आगे बढ़े और अपने मन की सारी इच्छाओं को पूरा कर सके ताकि वो ज़िंदगी में खुश रह सके। हर कोई इच्छा करता है कि मैं अच्छे से अच्छी नौकरी करूं, अच्छे से अच्छा काम करूं और अपने जीवन में आगे बढ़ूं और कामयाब हूं। हर कोई इच्छा रखता है कि मैं ये चीज़ पा लूं, मैं ये चीज़ ले लूं और मैं अपनी सब इच्छाओं को पूरा कर सकूं। अगर आप अपने जीवन में अपनी इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं तो आप जो भी काम करते हैं उसे मेहनत से करें। अगर आप उस काम को मेहनत से करोगे तो सभी अपनी इच्छाओं को पूरी कर सकोगे और जीवन में आगे बढ़ सकोगे, क्योंकि अगर आप जीवन में आगे बढ़ोगे, कामयाब होगे, तभी ही आप अपने जीवन की सभी इच्छाएं पूरी कर सकोगे। हर कोई पढ़ लिख कर इच्छा रखता है कि मैं डॉक्टर बनूं, मैं इंजीनियर बनूं, मैं पुलिस ऑफिसर बनूं। अगर आप इस तरीके से इच्छा रखते हैं और आप मेहनत करते हैं तो आप जीवन में कामयाब हो जाते हैं और अपनी इच्छा को पूरी करते हैं। और आपको कितनी खुशी होती है कि मैंने अपनी इच्छा पूरी करी, मैं अपनी इच्छा के अनुसार मैंने काम किया है। कुछ लोग ऐसी इच्छाएं कर रखते हैं जो कहते हैं कि हमारी इच्छाएं पूरी हो जाएं पर हमें मेहनत ना करनी पड़े, कोई काम ना करना पड़े और हमारी सभी मनोकामनाएं, सभी मन की इच्छाएं पूरी हो जाएं। ये नहीं हो सकता।
जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, काम नहीं करोगे, तब तक आपकी इच्छाएँ नहीं पूरी हो सकती। अगर आप इच्छा रखते हो कि मैं छोटा सा कोई काम करूँ और मैं उस काम को पूरी मेहनत से करूँ, पूरी लगन से करूँ, तो आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे, ज़रूर आप कामयाब होंगे, क्योंकि आपके मन में इच्छा होगी कि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता हूँ, कामयाब होना चाहता हूँ और सुखी जीवन जीना चाहता हूँ। मैं काम करने की इच्छा रखता हूँ और मैं अपनी इच्छा को पूरी करूँगा। मैं अपने काम को पूरी मेहनत से, पूरी लगन से करूँगा। हर किसी की इच्छा होती है कि मैं अच्छी कार ले सकूँ, मैं अपना जीवन अच्छे तरीके से जी सकूँ, अपने परिवार को सुख दे सकूँ, उनकी हर एक ज़रूरतों को पूरी कर सकूँ। ये सबकी अपनी अपनी मन की इच्छाएँ होती हैं। कुछ लोग तो पूरी कर लेते हैं, कुछ लोग बस इसी सोच में रहते हैं कि मैं कभी ना कभी अपनी इच्छाओं को पूरी करके दिखाऊंगा। सोचने का वक्त नहीं है, बल्कि आपको करना है। अगर आप करेंगे तभी ही आप अपनी और अपने परिवार की इच्छाओं को पूरा कर सकेंगे। कुछ लोग ऐसी भी इच्छा रखें कि हम दूसरों का भला करें, गरीबों की मदद करें, बेसहारों का सहारा बने। कुछ इस तरह की भी इच्छा कर रखें कि भूखों को आप दो वक्त की रोटी दे सकें। ये कम ही होता है जो इस तरह की इच्छा रखते हैं, इस तरीके की भावना रखते हैं। और जिन गरीबों की इच्छा होती है कि हम अपने परिवार को अच्छा जीवन दे सकें और अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकें, वो भी मेहनत करते हैं कि वो अपने परिवार को एक अच्छा जीवन दे सके। क्या उनकी नहीं इच्छा होती? वो नहीं देखते कि ये गाड़ियों में घूम रहे हैं, अच्छा खाना खा रहे हैं, अच्छे कपड़े पहन रहे हैं, अच्छा जीवन जी रहे हैं। सबकी इच्छा होती है और सबकी इच्छा पूरी भी होती है। ईश्वर सबकी इच्छाओं को पूरी करता है। जिसका मन साफ हो, जिसके दिल में किसी के लिए बेईमानी ना हो, किसी के लिए बुरी भावना ना हो, ईश्वर उसका साथ देता है और उसकी मनोकामनाएं, उसकी इच्छा पूरी करता है। जिसके मन में दूसरों के लिए बुरे ख्याल होंगे, बुरी भावना होगी, वो उसकी इच्छा कभी नहीं पूरी हो सकती, क्योंकि वो दूसरों के बारों, बारे में बुरा सोचता है, उनके बारे में बुरा कहता है। अगर आप अपनी इच्छा के अनुसार जीना चाहते हैं तो आप दूसरों की बारे में बुरा मत बोलो, बुरी भावना मत रखो, बल्कि ये मांगो कि हे ईश्वर, मेरी इच्छा अगर पूरी हो रही है तो उसकी भी इच्छा पूरी करना और वो अपने परिवार में खुश रह सके और खुद भी खुश रह सके। फिर देखो कि आपकी सारी इच्छाएँ पूरी होंगी, क्योंकि आप दूसरों का भी भला मांग रहे हैं और अपना भी भला मांग रहे हैं। ईश्वर आपकी भी इच्छाएँ पूरी करता है और जिसके लिए आपने दुआ मांगी है उसकी भी इच्छाएँ पूरी करता है। हर इंसान चाहता है कि मैं बड़ा आदमी बनूं। हर किसी की इच्छा होती है कि मैं अच्छे से अच्छा अपना जीवन व्यतीत करूं, अपने परिवार को अच्छा जीवन दे सकूं और उनकी हर एक ज़रूरतें, हर एक ख्वाहिशों को पूरा कर सकूं, अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकूं ताकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ सके। यही ही होती है हर माँ बाप की इच्छा, जो वो किसी भी कीमत पर पूरी करना चाहते हैं और वो मेहनत करते हैं ताकि वो अपने परिवार को अच्छा जीवन दे सके। अगर उनका मन साफ होगा, किसी के लिए उनके मन में बेईमानी नहीं होगी, किसी के बारे में बुरा सोचते नहीं होंगे, तो उनकी सभी इच्छाएँ पूरी होती हैं, क्योंकि ईश्वर उनका पूरा साथ देता है। क्योंकि वो सोचते हैं हमें दूसरों की बुराई नहीं करनी चाहिए, दूसरों के बारे में बुरा सोचना नहीं चाहिए, बल्कि हर किसी का भला सोचना चाहिए और उनकी भी जो इच्छाएँ हैं वो पूरी होनी चाहिए, क्योंकि वो भी सोचते हैं कि हम अच्छा जीवन जिएं, अपने परिवार को अच्छा जीवन दें। और अगर इस तरीके से हम सबकी सोच हो जाएगी तो इस संसार में हर कोई अपनी इच्छाएँ पूरी कर सकेगा, क्योंकि उसके मन में दूसरों के लिए कोई वैर विरोध नहीं होगा, कोई बुरे भावना नहीं होगी, कोई बुरी सोच नहीं होगी। इसी करके आपको सबका भला मांगना है, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो। बस आपको ये सोचना है कि हे ईश्वर, अगर हमारी इच्छाएँ पूरी होती हैं तो गरीबों की भी इच्छा पूरी हो, जो कि अपने परिवार के लिए मेहनत करते हैं ताकि वो अपने परिवार को दो वक्त की रोटी दे सके, उन्हें अच्छा जीवन दे सके।
गरीबों को ये होता है कि हमें बस अपने परिवार को दो वक्त की रोटी देनी है और अपने बच्चों को शिक्षा देने की कोशिश करनी है। उनकी यही इच्छा होती है कि हम अपने परिवार में एक साथ मिल के रहें और एक साथ मिलकर खाना खा सकें, क्योंकि वो सुबह जाते हैं और शाम को कमा कर लाते हैं और उनकी क्या इच्छा होगी जो वो अपनी पूरी कर सके। जो इच्छा पूरी करते हैं वो दूसरों की मदद नहीं कर सकते, बल्कि उनकी भावनाओं को समझ नहीं सकते, उनकी भावनाओं का मजाक बनाते हैं। अगर आपके पास आज सब कुछ है, अगर आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो रही हैं, क्या आप उनमें से कुछ गरीबों की मदद कर दें, कुछ उनकी इच्छाएं पूरी कर दें, उनके बच्चों को अच्छा जीवन दे दें, शिक्षा दिला दें, तो आप सबसे भले का काम कर रहे हैं। आप उनकी इच्छाओं को पूरी करने का प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। आप करिए तो सही, आप करना ही नहीं चाहते। वो अपनी इच्छाएं किसे बताएं? वो मेहनत करते हैं, रात दिन एक करते हैं कि वो अपने बच्चों को कम से कम पढ़ा सकें, ताकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ सकें। और उन बच्चों की भी जो इच्छाएं होती हैं वो दब जाती हैं। वो यही सोचते हैं कि हमारे माँ बाप कितनी मेहनत कर रहे हैं, पर तब भी हमारी इच्छाओं को पूरा नहीं कर पा रहे, हमें अच्छी शिक्षा नहीं दिला पा रहे, अच्छे कपड़े नहीं दिला पा रहे, बल्कि मुश्किल से दो वक्त की रोटी ही मिल रही है। हर एक इंसान की इच्छा होती है, वो पूरी करने के लिए अपनी जी जान लगा देता है कि मैं अपनी इच्छा को पूरी कर सकूं और अपने जीवन को अच्छा बना सकूं और अपने जीवन में खुश रह सकूं और अपने परिवार को भी हर एक खुशी दे सकूं। और वहीं गरीब भी सोचता है कि मैं अपनी इच्छा छोड़कर अपने परिवार की इच्छाओं को पूरा कर सकूं, उनको अच्छा जीवन दे सकूं, उन्हें खुशी दे सकूं, जितने में मैं कर सकता हूं मैं उतना उनकी इच्छाओं को पूरा कर सकूं। ईश्वर सबकी इच्छा पूरी करता है, सबकी मन की मनोकामना पूरी करता है। बस आपके मन में किसी के लिए वैर ना हो, किसी के बारे में बुरी सोच ना हो और आप किसी को बुरा ना कहें, बल्कि सबके लिए अच्छा सोचें, अच्छा बोलें और ईश्वर के आगे यही दुआ मांगें कि हे ईश्वर, सबकी इच्छाएं पूरी हों, सब अपने जीवन में खुश रहें और अपने परिवार में सुखी रहें।
अगर आप ईश्वर के आगे ये दुआ मांगोगे तो ईश्वर आपकी ज़रूर सुनेगा और आपकी इच्छा भी पूरी करेगा और दूसरों की भी इच्छाओं को पूरी करेगा, क्योंकि जानता है कि आपने सबकी इच्छा के इच्छा के लिए ईश्वर से प्रार्थना मांगी है, आपने सबके लिए भला मांगा है तो ईश्वर सबका भला करता है। उनमें आप भी हैं जो आपका भी भला होता है और आपकी भी इच्छाएं पूरी होती हैं और आपको इतनी खुशी होती है कि मैंने सबके लिए भला मांगा है और ईश्वर से ये भी दुआ मांगी है कि सबकी इच्छाएं पूरी हों, सबकी मनोकामनाएं पूरी हों और आपकी भी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अगर आप अपने मन को इस तरीके से बना लेंगे तो आप अपने जीवन में खुश रहेंगे और आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो Like करें, comment करें, share करें, चैनल को subscribe करें। Thank you.